Hi guys, welcome back in our channel, myself Manjeet Yadav. तो इस समय हम लोग स्टार्ट किए हुए हैं Concrete technology में इंट्रोडक्शन चैप्टर, और इसका आज टॉपिक जो कवर करने वाले हैं वो है minimum grade of concrete used in construction. उसके बाद advantage and disadvantage of concrete. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं आज हम लोग। मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट, आप प्रीवियस ईयर का कोई भी जेई का पेपर देखेंगे तो इसमें इस point से काफ़ी आपको क्वेश्चन जरूर मिलेगा यहाँ से। Minimum grade of concrete used in construction, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन आपको मिलेगा। पीसीसी के लिए कितना minimum grade of concrete use किया जाता है? देखिए, जो एक स्टैंडर्ड है IS 456 2000 के अनुसार, जो IS code ने निर्धारित किया हुआ है, मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट कितना लेके चलना चाहिए पीसीसी के लिए। पीसीसी का मतलब क्या होता है? Plain cement concrete. PCC plain cement concrete, ठीक है। तो प्लेन सीमेंट कंक्रीट के लिए minimum grade of concrete M twenty use किया जाता है। PCC plain cement concrete, sorry M fifteen का यूज किया जाता है। Plain cement concrete, plain cement concrete के लिए M fifteen grade of concrete use किया जाता है। आरसीसी के लिए RCC M twenty reinforced cement concrete. RCC के लिए minimum grade of concrete M twenty, ठीक है। एक point ये हो गया, सेकंड point ये हो गया, third point water tank. Water tank के लिए कितना यूज किया जाता है? वाटर टैंक, वाटर टैंक के लिए एम ट्वेंटी, वाटर टैंक के लिए M twenty grade of concrete, minimum grade of concrete use किया जाता है। वाटर टैंक का मतलब क्या होता है? जो पानी वाली टंकी होती है, जल टैंक बोलते हैं इसे, ठीक है। Number four, PCC subjected to sea water. जो सी वाटर है, जहाँ पर समुद्र का पानी है, वहाँ पर अगर पीसीसी का यूज किया जाता है तो कितना लेके चलना होता है? PCC subjected to sea water, बहुत इंपॉर्टेंट point पीसीसी के लिए भी और आरसीसी के लिए भी। RCC subjected to sea water, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी कई बार SSCJE में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगर पीसीसी हो, देखिए दोनों सी वाटर के लिए ही बता रहा हूं मैं आपको, सी वाटर में यहाँ पर तो ये नॉर्मल था, पीसीसी नॉर्मल था आरसीसी आपका, बट जब अगर वही पीसीसी सी वाटर के लिए यूज किया जाएगा, यानी समुद्र के पानी में यूज किया जाएगा, या आरसीसी है समुद्र के पानी के साथ अगर यूज किया जाता है तो कितना लेके चलेंगे, ध्यान रखेंगे आप। जो पीसीसी नॉर्मल यहाँ पर कितना है, एम फिफ्टीन है, तो यहाँ कितना हो जाता है, एम ट्वेंटी हो जाएगा। ऐसे याद करेंगे आप, यहाँ फिफ्टीन है तो एक ग्रेड क्या करेंगे आप, बढ़ा देंगे। और आरसीसी के लिए एम ट्वेंटी है ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एम ट्वेंटी, एम थर्टी हो जाएगा। तो पीसीसी सी वाटर के लिए M twenty and RCC sea water के लिए एम थर्टी का यूज किया जाता है। इसके बाद pre stress concrete, pre stress concrete या प्री टेंशन कंक्रीट के लिए कितना यूज किया जाता है, प्री स्ट्रेस्ड या प्री टेंशन कंक्रीट के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। एक चीज और पूछा था यहाँ पे, पोस्ट टेंशन जोन के लिए, पोस्ट टेंशन जोन के लिए ये दोनों भी काफ़ी पूछा गया है क्वेश्चन। अगर आपका प्री स्ट्रेस्ड या प्री टेंशन है तो इसके लिए एम फोर्टी ग्रेड का minimum grade of concrete M forty का यूज किया जाता है, M forty. And post tension zone के लिए एम थर्टी। ये वैल्यू आप लोग रट लीजिए, इसे बिल्कुल याद कर लीजिए। काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पर बच्चे गलत कर जाते हैं। ये जो मैंने वैल्यू लिखा हुआ है इसको याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अगले टॉपिक पे, एडवांटेज ऑफ कंक्रीट। कंक्रीट के क्या लाभ हैं, क्या गुण है इसके, उसको देखते हैं। एडवांटेज ऑफ कंक्रीट, एग्जाम में एडवांटेज डिसएडवांटेज से भी क्वेश्चन बन जाता है।
ज़रूरी नहीं कि कोई वैल्यू वाला टॉपिक हो तो उस वही एग्ज़ाम में आता है। आजकल कॉन्सेप्टियल क्वेश्चन बनाए जाने लगे हैं, पेपर में जो आता है बिल्कुल कॉन्सेप्टियल आता है। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि कोई फार्मूला या कोई वैल्यू याद करने वाली, रटने वाली चीज़ें वही पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है। कॉन्सेप्टियल क्वेश्चन आजकल बनने लगे हैं। एडवांटेज ऑफ कंक्रीट, यहाँ पर कुछ पॉइंट मैं बताऊंगा, उसको आप लोग ध्यान देंगे। कंक्रीट के गुण, ठीक है, पूरा नहीं लिखूंगा, बस समझाते चलूंगा मैं आपको हर एक पॉइंट। पूरा इंग्लिश हिंदी में लिखेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। पहला पॉइंट, सबसे पहला मतलब आप ये समझिए कंक्रीट के क्या फ़ायदे हैं, क्या इसका एडवांटेज है, क्या इसके गुण हैं, क्यों हम कंक्रीट को यूज करते हैं ज़्यादा, क्या क्या कंक्रीट के क्या क्या फ़ायदे हैं, वो हमें उस टॉपिक पे ध्यान देना है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है कि यह काफ़ी सस्ता होता है। किससे कंपेयर हम कर रहे हैं, किससे compare? Other material of construction. Construction में और भी मटेरियल यूज किए जाते हैं, उनकी उनसे हम कंपेयर कर रहे हैं ये चीज़, ठीक है। जैसे मान लीजिए स्टील हो गया, स्टील क्या है? बिल्डिंग मटेरियल है। ये क्या है? कंक्रीट। ये कंक्रीट भी क्या है? बिल्डिंग मटेरियल है ये, ठीक है। तो वो हम कंपेयर कर रहे हैं। तो कंक्रीट सबसे पहली बात तो ये कि यह काफ़ी सस्ता होता है, बहुत ही सस्ता, हाँ, मतलब कम पैसों में बनाया जा सकता है। और लोकल में इसकी अवेलेबिलिटी काफ़ी है, अवेलेबल टू लोकल, यानी हम कह सकते हैं कि इसकी अवेलेबिलिटी इन लोकल, ठीक है। इसके वजह से ये क्या है आपका एडवांटेज है कि लोकल में भी आपको कंक्रीट मिल जाता है। अगर आपको कंक्रीट बनाना है तो आप सीमेंट को खरीद के लाइए, आपके पास aggregate, fine aggregate, coarse aggregate को मिलाइए, कंक्रीट आपका तैयार, ठीक है। बहुत दूर से इन इनको बनाने के लिए इनमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज किए जा रहे हैं वो हमें बहुत दूर से नहीं लाना है, हमें पास लोकल क्षेत्र में ही ये सब चीज़ मिल जाता है। सीमेंट आपको पास में ही मिल जाएगा, एग्रीगेट भी आपको मिल जाएगा, पानी भी मिल जाएगा, तो ईजिली हम इसको अपने से ही बना सकते हैं, ठीक है। इसको बनाने के लिए बहुत बड़ा फैक्ट्री या इंडस्ट्री इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है, नॉर्मल हम अपने से भी इसको हम बना सकते हैं। तो ये आपका अवेलेबिलिटी इन लोकल की वजह से क्या है, ये इसके क्या है, एडवांटेज है। उसके बाद इसका जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी मात्रा में आप बना सकते हैं, ये इसकी प्रोडक्शन अच्छी है, मैन्युफैक्चरिंग इसका अच्छा है, यानी इसको हम ज़्यादा मात्रा में बना सकते हैं, इजीली कम समय में बना सकते हैं, ठीक है। तो इसकी प्रोडक्शन बहुत ही अच्छी है, ठीक है। इसका जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत हाई होता है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ अच्छी होती है इसकी, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत हाई होता है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ देता है ये कंक्रीट, ठीक है। इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है कंक्रीट की, याद रखेंगे ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि कंक्रीट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, बहुत अच्छी होती है, ठीक है। और इससे भी अच्छी बात क्या है, इसको हम किसी भी शेप में, किसी भी साइज में हम कंक्रीट से कोई भी स्ट्रक्चर हम बना सकते हैं। जबकि स्टील के साथ ऐसा नहीं है। स्टील में जैसे साइज फिक्स है कि बीम की जो साइज है वो फिक्स है कि इसी इसी साइज में बीम मिलेगा, बट यहाँ पर क्या है, हम अपने आवश्यकता अनुसार किसी भी साइज में हम बीम को बना सकते हैं, किसी भी साइज में कॉलम बना सकते हैं, छत बना सकते हैं, कंक्रीट की वॉल बना सकते हैं। कोई भी स्ट्रक्चर में आप कंक्रीट यूज करेंगे तो अपने आवश्यकता अनुसार हम किसी भी शेप, किसी भी साइज में हम बना सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमें जिस भी शेप में, जिस भी साइज में चाहिए है, कंक्रीट जब फ्रेश कंडीशन में होता है, जब ताज़ा अवस्था में होता है, तो उस समय हम जो शेप और साइज दे देते हैं वही शेप और साइज से वो स्ट्रक्चर बन जाता है। बाद में नहीं आप चेंज कर सकते, इसको आपको शुरुआत में ही बनाना होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, शेप और इसकी साइज़। उसके बाद इसकी जो यूटिलिटी टाइम है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत अच्छा होता है, यानी काफ़ी दिन तक ये चलता है। इसकी यूटिलिटी टाइम जो लाभकारी आयु है वो बहुत अच्छा है, यानी आप कह सकते हैं इसकी एज, इसकी एज बहुत अच्छी होती है, काफ़ी होता है। यूटिलिटी टाइम इसका क्या है, काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। यूटिलिटी टाइम इसका क्या है, काफ़ी अच्छा है। मेंटेनेंस एक्सपेंडिचर बहुत कम होता है, इसके मेंटेनेंस के लिए ज़्यादा खर्चे की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। मेंटेनेंस एक्सपेंडिचर बहुत कम होता है, मेंटेनेंस चार्ज बहुत कम लगता है, बहुत लेस है, लेस मेंटेनेंस चार्ज। मान लीजिए कंक्रीट का आप कोई कॉलम बनाए हैं या दीवार बनाए हैं, कुछ भी बनाए हैं, वहाँ पर हमें ज़्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे मान लीजिए स्टील से आप कोई भी चीज़ बनाओगे तो उसका बोल्ट हो गया, रिवेट हो गया, कनेक्शन फेल होता रहता है तो उसकी मेंटेनेंस चलती रहती है। बट कंक्रीट के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, आपने एक बार बना दिया, अब उसमें मेंटेनेंस की आवश्यकता ज़्यादा नहीं है, ठीक है।
नंबर सेवन point, क्रैक्स बहुत कम आते हैं। अगर आपने कॉलम या बीम या कुछ भी बना दिया तो इससे क्रैक्स की संभावना जो है ज़्यादा नहीं रहता है, बहुत ही कम रहता है। अगर मान लीजिए क्रैक्स हो गया तो इसमें गुनाइटिंग करके हम उसको सही कर लेते हैं, तो हम कह सकते हैं इसमें क्रैक्स कम होते हैं। अगर आपने एक बार बना लिया, अगर आपने इसको बना लिया एक बार तो क्रैक्स, अगर एक बार आपने इसको अच्छे से बना लिया, क्रैक नहीं हुआ तो बाद में ज़्यादा संभावना इसकी नहीं रहती है। ठीक है, अगर क्रैक्स मान लीजिए हो भी गया तो गुनाइटिंग करके हम उसको सही कर सकते हैं। ठीक है, और भी अच्छी point क्या है, मौसम का इफेक्ट नहीं पड़ता इस पर, इफेक्ट ऑफ वेदर विदर, इसका इफेक्ट बहुत ही कम है। टेम्परेचर ज़्यादा है या टेम्परेचर कम है, कंक्रीट पे प्रभाव ज़्यादा नहीं पड़ता है। यानी कि बहुत ज़्यादा धूप हो जाए या बहुत ज़्यादा बारिश, पानी बरसने लग जाए उसको भीगने के वजह से, या उसमें फायर रेजिस्टेंस भी होता है, ये आग लगा दीजिए तो इसमें आग लगने वाला नहीं है। जैसे मान लो टिम्बर है, लकड़ी का कोई भी चीज़ बना हुआ है, उसमें आप लगा आग लगाएंगे तो क्या होगा, वो जल जाएगा, बट कंक्रीट जलने वाला नहीं है। तो ये फायर रेजिस्टेंस भी होता है, वाटर प्रूफ भी होता है, पानी से भी कोई नुकसान नहीं है, सीलन यानी वेटनेस भी इसमें नहीं आती है, धूप का भी कोई फ़र्क इसमें नहीं पड़ता है, यानी कह सकते हैं कि वेदर का प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। ये सबसे अच्छा एडवांटेज है इसका। ठीक है, तो ये थे इसके एडवांटेज। अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेज का। कुछ न कुछ डिसएडवांटेज भी होगा। कंक्रीट के अवगुण या दोष कह सकते हैं, दोष। ठीक है, तो पहली बात तो ये है कि देखिए कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इसकी अच्छी होती है, लेकिन टेंसाइल स्ट्रेंथ इसकी बहुत कम होती है। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के कंपेयर में देखा जाए तो केवल 10% ही इसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है। तो हम कह सकते हैं कि टेंसाइल स्ट्रेंथ इसमें बिल्कुल भी कम, बहुत ही कम होता है, या इसको बिल्कुल जीरो कह सकते हैं आप, या बहुत कम कह सकते हैं। टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है इसमें बहुत ही कम होता है, अपने कंप्रेसिव स्ट्रेंथ का दसवां भाग होता है, दस परसेंट केवल होता है। यानी अगर मान लीजिए यहाँ पर इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 100 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर है, तो इसका जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो केवल 10 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर होगा। ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कंक्रीट के लिए। ठीक है, उसके बाद हम जब भी कोई कंक्रीट का स्ट्रक्चर बनाते हैं या बिल्डिंग बनाते हैं तो वहाँ पर हमें कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट देना होता है। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट हमें यहाँ पे देना होता है।
क्योंकि एक्सपेंशन भी होता है इसमें, श्रिंकेज भी हो, मतलब सिकुड़ता भी है और ये फैलता भी है। क्यों होता है देखिए, जब कंक्रीट बिल्कुल फ्रेश है, ताज़ी अवस्था में है, तो ताज़ी अवस्था में होता है तो कंक्रीट में क्या होता है ना कि वो सिकुड़ती है, फिर क्या होता है, वो सिकुड़ता है, उसमें श्रिंकेज होता है वो। और जब वह कंक्रीट सूख जाता है, ड्राई फॉर्म में हो जाता है, और जब उस पर पानी पड़ता है तो क्या है, वो फैलता है फिर, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हमें कॉन्ट्रैक्शन ज्वाइंट देना पड़ता है यहाँ पर, यानी कंक्रीट का बना हुआ स्ट्रक्चर उसमें एक्सपेंशन भी होता है और कॉन्ट्रैक्शन भी होता है, यानी उसकी कम एक्सपेंशन यानी प्रसार भी होता है और वो सिकुड़न भी होता है उसमें। तो ये इसका डिसएडवांटेज है आपका, ठीक है। उसके बाद क्रीप की संभावना बनी रहती है। क्रीप क्या होता है, जब कोई लोड कंटिन्यू किसी एक जगह पे लगा रहता है तो कंक्रीट में क्रीप होने लगता है। क्रीप का मतलब समझिए, जैसे मान लो ये कंक्रीट का बना हुआ कोई स्ट्रक्चर है, कोई बीम मान लीजिए, अब बीम के ऊपर आपने छत स्लैब रख दिया तो ये कंटिन्यू लोड इसके ऊपर लगा हुआ है, तो इसके ऊपर जो लोड लगा हुआ है कंटिन्यू एक ही स्थान पे जब लगा रहेगा तो यहाँ पे कंक्रीट में क्या होगा, क्रीप होने लगेगा, यानी टूटने लगेगा यहाँ पर, ठीक है। तो कंक्रीट के ऊपर जब भी कोई हम लोड कंटिन्यू एक जगह लगा देते हैं, काफ़ी समय तक लगा हुआ रहता है, तो उसमें कंक्रीट में क्रीप होने लगता है, ठीक है। तो ये इसके डिसएडवांटेज है। इफ्लोरेसेंस की संभावना बनी रहती है, उत्फूलन जिसे बोलते हैं। आप अक्सर देखेंगे कंक्रीट में सफ़ेद धब्बे बनने लगते हैं, सफ़ेद कलर हो जाता है उसमें, फफूंद लग जाता है उसमें। इफ्लोरेसेंस की संभावना पॉसिबिलिटी इसमें बनी लग, बनी रहती है, ठीक है। इसका जो स्क्रैप वैल्यू है वो जीरो होता है। स्क्रैप वैल्यू क्या होता है, जब भी मान लीजिए इसकी यूटिलिटी टाइम समाप्त हो, हो जाती है, कंक्रीट से बना हुआ कोई भी स्ट्रक्चर का जब यूटिलिटी टाइम समाप्त हो जाता है तो उसको हम क्या तोड़ करके उसे कबाड़ के रूप में जब उसे हम बेचते हैं तो यहाँ से हमें कोई भी धनराशि नहीं मिलता है, उसे हम बोलते हैं स्क्रैप वैल्यू। स्क्रैप वैल्यू इसका जीरो मान के चलिए। आप ऐसे समझिए, अगर मान लीजिए कंक्रीट का कोई बना हुआ बीम, कॉलम और स्लैब है आपका, ठीक है, आप उसको तोड़ेंगे, तोड़ के बेचेंगे तो क्या बिकेगा वो? उससे हमें कुछ मिलेगा पैसे? नहीं मिलेगा, बल्कि हमें मजदूरी अपने पास से लगानी पड़ेगी। अगर यही बीम, कॉलम और स्लैब आपका स्टील का बना हुआ होता तो स्टील स्क्रैप वैल्यू के रूप में कुछ न कुछ वहाँ से हमें मिल जाता। कबाड़ के रूप में जब भी हम उसे बेचते तो कुछ न कुछ हमें वहाँ से मिल जाता। तो इसकी स्क्रैप वैल्यू क्या है? जीरो है, ठीक है। मेंटेनेंस, अगर मान लीजिए मेंटेनेंस बहुत डिफिकल्ट होता है इसमें, यहाँ मैंने आपको बताया था कि मेंटेनेंस जो है गुनाइटिंग करके सही कर देते हैं, ठीक है, बट इसके मेंटेनेंस में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। अगर मान लीजिए ज़्यादा ही पूरा ज़्यादा क्रैक हो गया बिल्कुल, तो काफ़ी प्रॉब्लम आती है, यानी कह सकते हैं मेंटेनेंस में इसमें काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है ये। तो ये था इसका डिसएडवांटेज, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने कवर किया advantage and disadvantage of concrete, and इससे पहले मैंने आपको बताया था minimum grade of concrete used in construction. तो इस प्रकार ये चैप्टर आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब फिर मैं मिलूँगा नेक्स्ट, ये तो ये इंट्रोडक्शन था, अब चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अगला चैप्टर है आपका इंग्रेडिएंट्स ऑफ कंक्रीट। तो सही चैप्टर जो आपका स्टार्ट होने वाला है वो अब से होने वाला है, सेकेंड चैप्टर से। पहला चैप्टर तो केवल एक इंट्रोडक्शन था छोटा सा, जो कि कंप्लीट हो गया। सेकेंड चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में वहाँ से बनता है। तो फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।